गलती से ये सैंडविच अगर आपने किसी को बनाकर खा लिया ना तो वो तो हाथ धोकर आपके पीछे पड़ने वाला है। इतना ज़्यादा टेस्टी होता है और इसे बनाना इतना आसान है तो आप ना हर रोज़ बनाकर खा सकते हो। उबले हुए आलू लेंगे और आलूओं को अच्छे से मैश कर लेंगे। मैश करने के बाद इसमें बहुत ही बेसिक मसाले जाते हैं, नमक, मिर्ची, भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, काली मिर्ची का पाउडर। एक हरी मिर्च काट कर डाली है मैंने और हरा धनिया। अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर लो और इसकी सिंपल सी टेस्टी सी फिलिंग रेडी हो चुकी है। यहाँ पर मैं चटनी बना रही हूँ तो हरा धनिया, एक हरी मिर्च, दो लहसुन की कली और छोटा सा टुकड़ा अदरक का डाला है, थोड़ा सा नमक और पानी डालकर इसको ब्लेंड कर लेंगे। यहाँ पर मैंने दो ब्रेड के स्लाइस लिए हैं। एक स्लाइस पर हम लगाएँगे चटनी ग्रीन वाली और दूसरी तरफ ना आलू वाली स्टफिंग लगा देंगे। और अगर आप चाहो तो अगर बच्चों के लिए बना रहे हो तो उस पर चीज़ का स्लाइस लगा लेना, उससे ये और भी ज़्यादा टेस्टी हो जाता है। पैन में डालेंगे थोड़ा सा बटर और इसको हम दोनों तरफ से क्या करेंगे, धीमी धीमी आंच पर अच्छा क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छा सा कलर आ चुका है। इसको कट करेंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो मुझे ना चाय के साथ सैंडविच बहुत अच्छा लगता है, मेरे बच्चों ने भी बहुत शौक से खाया। वीडियो अच्छा लगा तो please like share and subscribe.